अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए chicken soup की रेसिपी लेकर आई हूँ। Winter Special आज हम Resturant style chicken soup बनाएंगे। चलें जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने वन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल लिया है। ये मैंने एक पाव चिकन लिया है। ये मैंने हड्डियों वाला चिकन यूज़ किया है। हड्डियों वाले चिकन से यखनी जो है वो बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है। आपने भी इसी तरह का चिकन यूज़ करना है। अब मैं इस चिकन को मीडियम आग पर अच्छी तरह से कुक कर लूँगी जब तक हमारे चिकन का जो पानी है वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। ये मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, छः से सात लहसुन के जवे लिए हैं। ये छिलके के साथ ही मैंने यूज़ किए हैं। अब मैं इसमें वन टीस्पून नमक डालूंगी। इस तरह से जब आप चिकन का पानी ड्राई करके soup रेडी करेंगे तो आपको soup में से बिल्कुल भी कोई कच्ची चिकन की स्मेल नहीं आएगी। ये soup बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये आप देख सकते हैं चिकन का अब सारा पानी ड्राई हो गया है। अब मैं इसमें दस गिलास के करीब पानी डालूंगी। पानी को मैं अच्छी तरह से बॉयल कर दूंगी। ये इसके ऊपर जो झाग है वो हमें निकाल देनी है। अब मैं इसको तकरीबन एक घंटे तक बॉयल करूंगी डिम आग पर, जब तक हमारी चिकन जो है वो भी अच्छी तरह से गल जाएगी। ये आप देख सकते हैं हमारा चिकन स्टॉक बिल्कुल रेडी हो गया है। तकरीबन 50 टू 55 मिनट्स तक मैंने इसको डिम आग पर कुक किया है। चिकन भी हमारी अच्छी तरह से गल गई है। अब मैं इस चिकन को निकाल दूंगी और इसे श्रेड कर लूँगी और ये चिकन स्टॉक इसको मैं अच्छी तरह से छान लूँगी। चिकन स्टॉक को मैंने छान लिया था। अब मैं इसमें वन टीस्पून नमक डालूंगी, वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालूंगी, टू टेबल स्पून सोया सॉस, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वन टेबल स्पून विनेगर। अब मैं इसको अच्छी तरह से बॉयल कर दूंगी। मैंने चिकन श्रेड किया था वो मैं इसमें डाल दूंगी। अब हमें इसको अच्छे से बॉयल करना है। ये मैंने टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। हमारा soup भी बिल्कुल बॉइलिंग पॉइंट पर आ गया है। ये बिल्कुल बॉयल हो रहा है। इस पॉइंट पर हमें इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करना है। कॉर्नफ्लोर डालकर मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये मैंने एक अंडा लिया है, इसको मैं अच्छी तरह से फेंट कर इसमें डाल दूंगी। आप अपने soup की थिकनेस अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक soup पसंद है तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसको मीडियम आंच पर दस मिनट तक कुक करूंगी। इससे हमारा जो soup है वो थोड़ा सा थिक हो जाएगा।
हमारा soup बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है, ये आप देख सकते हैं। अगर आपको इससे थोड़ा सा थिक चाहिए तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का soup बनकर रेडी हुआ है। इसमें कोई भी अंडे की या चिकन की स्मेल आपको नहीं आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस तरह की और बहुत सारी न्यू और मज़े की recipes देखने के लिए। ये आप देख सकते हैं हमारा soup बिल्कुल रेडी हो गया है। आप इसको बॉयल अंडे के साथ भी गार्निश कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।